भाई जब आप देख सकते हैं यहाँ पर ये जो वेल्डिंग का काम चालू है इसको जॉइंट किया जा रहा है। आप देख सकते हैं ये मशीन द्वारा इसको जॉइंट किया जाता है। गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पर ये इसका भी काम जल्दी पूरा हो जाएगा, इसको भी जल्दी यहाँ पर लॉन्च किया जाएगा। और आप देख सकते हैं यहाँ पर कितना ज़्यादा यहाँ पर जो हैवी यूज किया जाता है मटेरियल इसके अंदर। तो इन जैकों द्वारा इन पटरे को आगे की तरफ अभी खींचा जा रहा है क्योंकि उसको बराबर लेवल करना है और जब ये लेवल पूरा हो जाएगा उसके बाद यहाँ पर वेल्डिंग का काम स्टार्ट हो जाएगा। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है आपका एक और नए ब्लॉग में। और दोस्तों आज का जो ब्लॉग है आप सभी देख के अंदाजा लगा सकते हैं कि आज का अपडेट मैं आपको किस चीज़ के बारे में देने वाला हूँ, यानी कि WDFC का जो अपडेट मैं आपको देने वाला हूँ सूरत का। और ये सूरत में जो मैं एरिया की बात कर रहा हूँ ये गड़ोदरा का जो एरिया है आसपास का, इसका अपडेट देने वाला हूँ। इस तरफ देखेंगे तो गड़ोदरा आ जाएगा और इस तरफ देखेंगे तो ये डिंडोली का एरिया आ जाएगा। तो इसके बीच में जो इसका काम चल रहा है WDFC का, इसी का आज मैं आपको अपडेट देने वाला हूँ दोस्तों। तो दोस्तों आज का जो अपडेट मैं आपको पूरा 5 महीने के बाद यहाँ पर आपको अपडेट देने के लिए आया हूँ। और इसके पहले मैंने आपको 5 महीने पहले जो इसका अपडेट दिया था, और आज की इस वीडियो में हम काफ़ी कुछ देखने वाले हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इलेक्ट्रिसिटी पोल्स वगैरह लगाए जा चुके हैं और पूरा पटरियों का काम आप देख सकते हैं, गार्डर्स वगैरह सब बिछा के यहाँ पर कंप्लीट कर दी गई है। और यहाँ पर अभी सिर्फ जो काम है वायरिंग का काम बाकी है। और आप मेरे पीछे देख सकते हैं, जो आपको पीछे देखने को मिल पा रहा होगा, सामने आप जूम करके दिखाइए, वहाँ पर जो स्टील ब्रिज का काम चालू है वो भी हम आज देखने वाले हैं। कितना काम वहाँ पर स्टार्टिंग हो चुका है। पिछली बार जब आए थे खाली स्टील ब्रिज का जो नीचे रख के उसका स्ट्रक्चर तैयार किया जा रहा था, आज हम पूरी तरीके से वो देखने वाले हैं दोस्तों। बढ़ते हैं आगे की तरफ। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं सामने ये सीधा जा रहा है उधना स्टेशन के पास। और दोस्तों मैं आपको बता दूँ WDFC का जो रूट है ये 1506 किलोमीटर लंबा रूट है और ये दो रूट बनाए जा रहे हैं हमारे भारत में, एक WDFC और एक EDFC। इन जो टोटल लेंथ है इन दोनों रूट की वो है 2843 किलोमीटर, जिसमें ईस्टर्न एंड वेस्टर्न दो रूट बनाए जा रहे हैं। EDFC का जो रूट है वो तो पंजाब के लुधियाना से स्टार्ट होता है और पश्चिम बंगाल के दनकुनी को कनेक्ट करता है, वो है 1337 किलोमीटर लंबा रूट दोस्तों। और ये 1506 किलोमीटर लंबा ये वेस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर का अपडेट है। तो आज हम इसको पूरा आपको दिखाने वाले हैं। आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे ये मालगाड़ी यहाँ पर खड़ी हुई है और जब ये रूट पूरा बन के कंप्लीट हो जाएगा उसको मालगाड़ियों को सब इस रूट पर ही चला जाएगा और यहाँ पर इतने ट्रैफिक की समस्या नहीं रहने वाली दोस्तों। तो इस जगह आप देख पा रहे होंगे जो काफ़ी अच्छा लोकेशन है और यहाँ पर इसकी जो ऊंचाई है मतलब ज़मीन से काफ़ी अच्छी यहाँ पर ऊंचाई ली गई है, क्योंकि यहाँ पर बाई चांस कैसे जंगली जानवर वगैरह होते हैं, कोई हादसे ना हो, इस हिसाब से इसको ऊंचाई पर मेंटेन किया गया है। और ये आपको आगे भी देखने को मिल पा रहा होगा, जो कि स्टील ब्रिज का काम चल रहा है, वहाँ पर क्रॉसिंग बनाया जा रहा है और वही हम आप देखने वाले हैं। मतलब वहाँ पर ROB bridge बताऊँ मैं आपको, ये रेलवे लाइन को क्रॉसिंग करता हुआ वहाँ पर वो ब्रिज बनाया जा रहा है दोस्तों, सामने देख रहे हैं ना, वही हम आप देखने वाले हैं। 7 सेक्शन में डिवाइड किया गया है, मैं आपको बता दूं, जैसे दादरी से लेकर रेवाड़ी तक 127 किलोमीटर है और रेवाड़ी से मदार तक 306 किलोमीटर है। और मैं आपको बता दूं मदार से पालनपुर 353 किलोमीटर है और पालनपुर से मकरपुरा 290 किलोमीटर का डिस्टेंस है और मकरपुरा से सचिन 135 और सचिन से वैतरना 186 और वैतरना से JNPT पे ये एंड होने वाला है, जो कि 109 किलोमीटर लंबा रूट है। तो आज फटाफट से पढ़ के हम देखने वाले हैं इसका अपडेट। तो इस जगह पर आप देखेंगे दोस्तों, यहाँ पर ट्रैक तो पूरा रेडी है और यहाँ पर अभी कंक्रीट का डालना बाकी है। जैसे कि आप उस जगह पर देख रहे हैं ना आगे की तरफ, वहाँ पर पूरा कंक्रीट वगैरह पूरा डाल के कंप्लीट है और यहाँ पर अभी कंक्रीट भरना इसके अंदर बाकी है, क्योंकि आगे इसका काम काफ़ी ज़्यादा बाकी है अभी, क्योंकि अगर अभी आगे जो काम चल रहा है पूरा अभी अर्थ वर्किंग का ब्रिज का काम चल रहा है ना, इसकी वजह से इस जगह का काम बाकी है। WDFC का काम है जो कि मात्र 12% काम बाकी है, 88% ये बनकर रेडी हो चुका है और ये जून 2024 में इसके ओपन होने के चांसेस पूरे पूरे हैं। और यहाँ पर अभी खाली पटरियों को इनके ऊपर रखा है और जो कि अभी इसके ऊपर जो स्क्रू वगैरह डालते हैं वो अभी डालना बाकी है दोस्तों। देख पा रहे हैं यहाँ तक तो पोल इसके कंप्लीट थे और यहाँ पर अभी खाली खड्डे खोदे गए हैं और यहाँ पर अभी पोल लगाना बाकी है। और जैसे कि आपको मैं बता दूं, इनकी जो आप जो पोल लगाने की जो आप गड्ढे होते हैं उनकी हाइट देख सकते हैं कितनी अच्छी खासी यहाँ पे गहराई ली गई है, क्योंकि भाई यहाँ पर एडवांस टेक्नोलॉजी वैसे भी इसको यूज किया जा रहा है, क्योंकि यहाँ पर पोल्स इसके बहुत ज़्यादा हैवी होते हैं। और जैसे कि बाजू में आप देख पा रहे होंगे काफ़ी नॉर्मल टाइप के पोल्स होते हैं और ये बहुत हैवी होते हैं दोस्तों, मैं आपको बता दूँ। और यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छा प्रोग्रेस देखने को मिल पा रहा होगा और ये बहुत बहुत ही गर्व की बात है हम सब के लिए, क्योंकि हमारे भारत में तीन तो सबसे बड़े प्रोजेक्ट का काम चल ही रहा है। जैसे एक बुलेट ट्रेन का प्रोजेक्ट हो गया और दूसरा delhi mumbai Expressway जो कि सबसे लंबा एशिया का सबसे बड़ा एक्सप्रेसवे 12 लाइन का इसको बनाना, जैसे कि 8 लाइन का बनाया जा रहा है, और दूसरा अपना ये WDFC का हो गया दोस्तों और EDFC। तो ये देखेंगे आपको काफ़ी अच्छा, खुद अच्छा लग रहा होगा देखने में। और यहाँ पर चारों तरफ कितना व्यू मस्त यहाँ से दिखाई दे रहा है दोस्तों। और इस जगह पर अभी एक क्रॉसिंग का ब्रिज बनाया हुआ है छोटा सा, यहाँ से सीधा गाँव के लिए, नेवल गाँव के लिए यहाँ से क्रॉसिंग करता है। और यहाँ सामने आपको देखने को मिल पा रहा होगा इसका काफ़ी अच्छा जो है प्रोग्रेस दोस्तों। और खाली यहाँ तक इसका ट्रैक का काम कंप्लीट है, उसके बाद ब्रिज के उस तरफ भी काम इसका कंप्लीट है ट्रैक का, क्योंकि बीच में जो लेट है खाली ब्रिज बन जाएगा, उसके बाद यहाँ पर ये भी ट्रैक का काम कंप्लीट हो जाएगा और पोल से लगाना भी बाकी है, वो भी कंप्लीट कर देंगे जल्दी से जल्दी दोस्तों इसको।
यहाँ पर पटरियाँ लाई जा चुकी हैं और यहाँ पर अभी इनको खाली बिछाना बाकी है, पत्थर सेट करना बाकी है, कंक्रीट को बराबर सेट करना बाकी है, लेवल करना बाकी है। उसके बाद यहाँ पर ट्रैक भी बिछा दिया जाएगा जल्दी। और सामने आपको काफ़ी अच्छा प्रोग्रेस देखने को मिल पा रहा होगा। तो ये देख रहे हैं दोस्तों आप, कंटेनर यहाँ पर खड़े हुए हैं, जेसीबी मशीन यहाँ पर खड़ी हुई है जो कि सामान मिट्टी इसको कंक्रीट को लोडिंग करती हैं और सेट करती हैं बराबर। और सामने आपको एक ब्रिज आपको कंप्लीट नज़र आ रहा होगा, स्टील ब्रिज। और यहाँ पर सामने की जो रेलवे की लाइन है उसको क्रॉसिंग करता हुआ जा रहा है दोस्तों। और एक का भी काम चालू है। देखिए दोस्तों ये सब गाड़ियाँ खड़ी हुई हैं जो यहाँ पर वर्कर लोग काम करते हैं और सब गाड़ियाँ अपना अपना अलग अलग काम करती हैं। और ये जो आप देख रहे हैं ना गाड़ी, ये पत्थर द्वारा खींचती है इनको, ये मिट्टी विट्टी सब साइड में करती है, लेवल करती है दोस्तों। और यहाँ पर अभी जो सेगमेंट उठते हैं इनको उठाया जा रहा है, आप देख सकते हैं किस प्रकार से इनको उठाकर जगह जगह पर अलग अलग सेट किया जाएगा। और सामने आपको एक ट्रैक आपको रूट कंप्लीट दिखाई दे रहा होगा दोस्तों, जो कि आज हमारा आप मिलके देखने वाले हैं दोस्तों। पूरा 150 डेज़ के बाद मैं आपको ये अपडेट दे रहा हूँ दोस्तों इस जगह का, यानी 150 दिनों के बाद, 5 महीने के बाद अपडेट आपको दे पा रहा हूँ इस जगह का। जब आप यहाँ पर आया था मैं कुछ दिन 5 महीने पहले, तो ये आप स्टील ब्रिज देख रहे हैं ना, इसको नीचे कसा जा रहा था, सेट किया जा रहा था। और अभी एक तो कस के रखा चुका है और दूसरे का काम चालू है अभी, वो कि हम देखने वाले हैं अभी। तो गाइस फाइनली मैं पहुंच चुका हूं जहां पर ये स्टील ब्रिज बना जा रहा है, जो कि रेलवे की लाइन को क्रॉसिंग करता हुआ रेलवे का ब्रिज बना जा रहा है। और ये सर जुड़ चुके हैं हमारे साथ में। सर अपना नाम बता दीजिए एक बार, नाम क्या है?
पवन कुमार शर्मा।
तो ये पवन कुमार शर्मा जी हैं और आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो सर इसके बारे में हमें थोड़ी जानकारी दे दीजिए। ये जो मकरपुरा से लेके और ये अपना सचिन तक है, तो ये वाला रूट कब तक बन के कंप्लीट हो जाएगा, इसकी थोड़ी हमें जानकारी बता सकते हैं आप?
ये अक्टूबर तक खत्म हो जाएगा, खत्म हो जाएगा अक्टूबर तक कंप्लीट हो जाएगा काम, चालू हो जाएगा।
अक्टूबर तक खत्म हो जाएगा। और इसको जी जी
ट्रेन ट्रायल वाले ले लो आके, ठीक है।
अच्छा अच्छा। तो ये जो ब्रिज होता है इनको बनने में कितना समय लगता है सर? इसको ये जो ब्रिज होते हैं इनको बनने में कितना समय लगता है ब्रिज को?
महीना वाला लग जाता है, 1.5 महीना तो महीने काम के ऊपर होता है, अप्रोच के ऊपर होता है, अप्रोच कितना मिल रहा है आपको?
काम चालू रहता है इनका। अच्छा अच्छा। तो आप यहाँ पर कब से काम करते हैं सर?
हो गया 5-6 साल हो गए।
इसी रूट पे काम करते हैं आप, जो WDFC का रूट बनाया जा रहा है।
हाँ, इसी रूट पे
और जैसे कि इसके हमारे भारत में वैसे दो रूट बनाया जा रहा है दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको बताया था EDFC और WDFC, जो कि वो पंजाब के लुधियाना से लेके और वो पश्चिम बंगाल के दनकुनी को कनेक्ट करता है, जो कि 1337 किलोमीटर लंबा रूट है।
PDFC वो यूपी साइड से लेके आपका चल रहा है, लुधियाना से लेके आपका चल रहा है हावड़ा तक।
और इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पर अभी जो एक ब्रिज का हिस्सा है, यानी एक लाइन का जो काम है वो पूरा ब्रिज का यहाँ पर रेडी कर दिया गया है। तो दूसरा कब तक रेडी हो जाएगा सर ये वाला?
20 तारीख तक, ये 20 तारीख तक कंप्लीट हो जाएगा।
20 तारीख तक कंप्लीट हो जाएगा। और ये मतलब अक्टूबर तक इसमें जो ट्रायल चालू हो जाएगा इसका।
इस पे ट्रैक चालू हो जाएगा।
और जैसे कि सर ने हमें बताया था अभी कि सचिन से लेके बेस्तान तक उसका जो भी ट्रायल चालू हो गया है, आप बता रहे थे जी सर।
हाँ, ट्रायल चालू हो गया है, सब ये मकरपुरा से लेके आपका बरगांव, ये गोथान तक।
तो जी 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 जी। तो सर काफ़ी अच्छा लगा आपसे मिलके, और आप इसी प्रकार से हमारे देश के लिए कुछ काम करते रहिए।
ठीक है साहब। ये क्वालिटी होता है।
तो आपका क्या नाम है सर जी?
शिवचरण नेता।
ये शिवचरण नेत्राम जी हैं। तो आप भी यहाँ पर ही काम करते हैं सर? तो आप यहाँ पर क्या काम करते हैं?
क्वालिटी कंट्रोल में
क्वालिटी कंट्रोल में। जी सर, तो बहुत अच्छा लगा आप सभी से ये काम देखते हैं। हमारे जो काफ़ी सारे लोग होते हैं उनको पता नहीं है कि हमारे भारत में क्या क्या काम चालू हो, तो इसके चलते हम लोग वीडियो बनाते हैं यूट्यूब पर कि उनको भी पता चले कि जो हमारे भारत में बड़े बड़े प्रोजेक्ट का काम चल रहा है। इसी के चलते हम लोग यूट्यूब पर वीडियो बनाते हैं। तो सर काफ़ी अच्छा लगा आपसे मिलके। अभी हम आपको दिखाते हैं और आगे का अपडेट जो कि किस प्रकार से यहाँ पर बन के रेडी हो चुका है दोस्तों। तो ये पूरी टीम है इस जगह की जो काम कर रही है और काफ़ी अच्छे से अपने जी जान से मेहनत करते हैं, हमारे देश को एक नई तरक्की की ओर ले जाने की कोशिश कर रहे हैं भी। और इन सबको कोऑपरेट करना चाहिए और किसी प्रकार का इनके ऊपर कोई भी प्रेशर नहीं आना चाहिए, क्योंकि ये पूरी कोशिश करते हैं कि काम अच्छे से अंजाम दे सकें। तो अभी हम इस जगह से चलते हैं आगे की तरफ, और जहाँ पर जो पटरे को वेल्डिंग का काम करते हैं वो मशीन भी हम दिखाने वाले हैं। और आप देख सकते हैं ये ब्रिज एक तरफ का जो इसका हिस्सा है वो बन के कंप्लीट हो चुका है। जल्दी यहाँ पर पूरा पटरे का काम जो जल्दी से जल्दी इसको रेडी करने की कोशिश है इनकी दोस्तों। इस जगह से आप देख सकते हैं सीधा आ रहा है उधना की तरफ से, और ये लाइन सीधी निकल जाती है इधर महाराष्ट्र की तरफ निकल जाती है। और आप देख सकते हैं जो 82 मीटर लंबा ये ब्रिज है, और जो कि स्ट्रक्चर स्टील ब्रिज बोलते हैं इसको। इस तरफ से आप देख सकते हैं फुट ओवर ब्रिज बनाया हुआ है, और वहाँ पर सामने देख सकते हैं एक लाइन ये सीधा जाती है दादरी के लिए दोस्तों। और एक डाउन लाइन है वो भी अभी उसका काम चालू है ब्रिज का, आप देख सकते हैं सामने। और दोनों की जो लेंथ है बराबर ली गई है 82 मीटर। ये देखिए दोस्तों, काफ़ी मेहनत वाला काम होता है और काफ़ी समय लगता है, क्योंकि हैवी चीज़ें होती हैं तो उनको उस हिसाब से कोऑपरेट करना पड़ता है, क्योंकि जल्दबाजी वाला कोई काम नहीं है इसमें। आप देख सकते हैं एक एक टूल्स बोल्ट को इस प्रकार से कसा जाता है कि बहुत ही ज़्यादा बारीकी से इनको देखा जाता है, क्योंकि पहले रेडी किया जाता है, नीचे रख के उसके बाद ही इसको ऊपर सेट किया जाता है। तो अभी मैं आपको दिखाऊंगा जो पटरियों को जॉइंट करते हैं ना मशीन है, वो हम देखने वाले हैं। सर हमको लेके जा रहे हैं आगे की तरफ। तो गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पर ये इसका भी काम जल्दी पूरा हो जाएगा, इसको भी जल्दी यहाँ पर लॉन्च किया जाएगा। और आप देख सकते हैं यहाँ पर कितना ज़्यादा यहाँ पर जो हैवी यूज किया जाता है मटेरियल इसके अंदर। तो सर इसको लॉन्चिंग में कितना समय लग जाता होगा इसको लगभग इसको सेट करने में, एक ब्रिज को यहाँ पर जैसे उठा के यहाँ पर रखना है तो कितना समय लगता है?
4 घंटे।
4 घंटे का समय लगता है। बहुत बारीकी से करना पड़ता है, कोई जल्दबाजी नहीं कर सकते ना इसके अंदर। अभी आप देख सकते हैं, जैसे कि मैं आपको हर वीडियो में बताता हूँ, नॉलेज देता हूँ, क्योंकि मैं नॉलेज इसलिए देता हूँ कि हर बार हमारे यूट्यूब पे नए व्यूवर्स होते हैं, उनको नहीं पता होता है। तो जैसे कि मैं बता दूँ, ये इंडियन रेलवेज है और जो कि भुसावल और ये सूरत का रूट है, आप देख सकते हैं इसको क्रॉसिंग करता हुआ। और ये DFCCIL corporation limited का जो काम है, हालांकि ये भी ऑथोराइज ऑफ इंडियन रेलवे के थ्रू ही है, इसकी भी आप देख सकते हैं, और इसको अलग कंपनी द्वारा बांटा गया है।
अभी हम उस जगह से आ रहे हैं तो यहाँ पर आप ट्रैक का काम देख सकते हैं, यहाँ पर रेडी है। और अभी यहाँ पर जो कंक्रीट पत्थर का डालना बाकी है अभी। और आगे हम आपको आगे तक लेके जा रहे हैं, जो यहाँ पर वेल्डिंग मशीन होती है वो हम आपको दिखाने वाले हैं कि किस प्रकार से जॉइंट करती है, एक पटरियों को दूसरे पटरियों से जोड़ने का काम करती है, वही हम आपको आज दिखाने वाले हैं दोस्तों। तो गाइज मैं आपको एक अच्छी जानकारी और बताऊं, जो आप ये रेलवे पटरियों का मटेरियल देख रहे हैं ना, ये हमारे भारत का नहीं है, जो कि जापान से लाया जा रहा है। और ये सर ने हमें थोड़ी इसके बारे में जानकारी दी, हमें इसके बारे में पता नहीं था कि इसका जो मटेरियल है जापान से आ रहा है। और जैसे कि मैंने आपको बताया था बुलेट ट्रेन का मटेरियल हो तो मैंने आपको बताया था कि जापान से आ रहा है, लेकिन इसका जो मटेरियल पटरियों का भी ये भी जापान से आ रहा है। क्योंकि आज तक आपको मालूम होगा कि आज तक जो मालगाड़ियों की स्पीड थी 50, 60, 70 से ज़्यादा स्पीड नहीं दौड़ पाते थे, लेकिन इस पर जब जो बुलेट मालगाड़ियाँ दौड़ेंगी तो 100 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से दौड़ेंगी, तो उसके लिए अच्छी क्वालिटी का मटेरियल भी चाहिए। और जो अपने इंडियन रेलवे होती है उससे 1.5 गुना इसके अंदर मजबूती है दोस्तों। मैं आपको बता दूँ जो मटेरियल है ये 25 मीटर लंबा है। यहाँ पर हाइड्रा मशीनों का काम, मशीन हाइड्रा जो मशीन होती है जहाँ पर जो 250 मीटर लंबा एक गर्डर होता है उसको यूज नहीं किया गया, यहाँ पर मैनुअल लिंक किया जा रहा है, जो कि 25 मीटर का यहाँ पर ट्रायल किया था लेकिन काम पूरा हुआ नहीं। ये इंजीनियर यहाँ के, उन्होंने हमें काफ़ी अच्छी खासी जानकारी दी है। और अभी मैं आपको दिखाऊंगा यहाँ पर जो वेल्डिंग का काम किस प्रकार से काम किया जा रहा है। और हॉलैंड कंपनी की मशीन है, टाटा के अंडर में ही पूरा काम किया जा रहा है। तो अभी दिखाते हैं यहाँ का जो किस प्रकार से यहाँ पर वेल्डिंग किया जाता है दोस्तों। भाई जब आप देख सकते हैं यहाँ पर ये जो वेल्डिंग का काम चालू है इसको जॉइंट किया जा रहा है। आप देख सकते हैं ये मशीन द्वारा इसको जॉइंट किया जाता है। तो सर इसमें कितना समय लगता है इसको वेल्डिंग जॉइंट करने में?
3 मिनट लगता है।
3 मिनट, 6 मिनट का समय लगता है इसको जॉइंट करने में। अभी मैं आपको दिखाऊंगा किस प्रकार से इसका वेल्डिंग का काम चलता है। तो अभी फिलहाल इसको सेट किया जा रहा है इस मटेरियल को, और मैं आपको दिखाऊंगा वीडियो बना के कितना समय लगता है और किस प्रकार से इसको जॉइंट किया जाता है दोस्तों। ये जो आप जो व्हील्स देख सकते हैं यहाँ पर जो ट्रेन के व्हील्स होते हैं ना वो इसमें ऐड किए जाते हैं और इसके जरिए इसको ऊपर दौड़ा जाता है क्योंकि वेल्डिंग का काम करती है। और यहाँ पर जो जैसे कि मैंने आपको बताया 25 मीटर लंबा एक यहाँ पर पटरियों का मटेरियल है, जो कि यहाँ पर पूरा जापान से आया हुआ मटेरियल है दोस्तों, देख सकते हैं ये। और अभी इस जगह का वेल्डिंग का काम पूरा होगा, जो कि आपको मैं लाइव दिखाऊंगा अभी दोस्तों। तो इन जैकों द्वारा इन पटरियों को आगे की तरफ अभी खींचा जा रहा है क्योंकि उसको बराबर लेवल करना है। और जब ये लेवल पूरा हो जाएगा उसके बाद यहाँ पर वेल्डिंग का काम स्टार्ट हो जाएगा। और वहाँ पर लेबर पूरा काम कर रही है अपनी मेहनत से, बराबर उसको अंजाम दे रहे हैं। वहाँ पर से ग्लैंडर से इनको घिसा भी जा रहा है क्योंकि जल्दी से इसको जो पकड़ सके, इस मजबूती दे सके इनके अंदर। आप देख पा रहे होंगे इस जॉइंट मशीन को किस प्रकार से नीचे की तरफ लाया जा रहा है। और यहाँ पर अभी जब वेल्डिंग किया जाएगा तो काफ़ी ज़्यादा चिंगारियाँ निकलती है इसके अंदर से, दोस्तों आप देख सकते हैं।
तो अभी आप देख पा रहे होंगे दोस्तों किस प्रकार से इसमें चिंगारियाँ निकलती हैं और जो वेल्डिंग का काम करती है, इसमें 5 से 6 मिनट का समय लगता है और ये काफ़ी ज़्यादा हार्ड वर्किंग होती है दोस्तों, आप देख सकते हैं। और ये जैसे कि मैंने आपको 5 से 6 मिनट में इसको कंप्लीट कर दिया जॉइंट करके। उसके बाद में यहाँ पर घिसाई का काम होता है, वो भी मैं भी आपको दिखाऊंगा आगे की तरफ। तो आप देख सकते हैं दोस्तों ये जो काम कर रही है मशीन इस वक्त, आप देख सकते हैं वेल्डिंग का। मैंने आज से पहले ये अपडेट आपको किसी वीडियो में नहीं दिखाई, ये काफ़ी लेटेस्ट अपडेट है दोस्तों, आपको देखने को मिल पा रहा होगा ये। तो जैसे कि अभी मैंने आपको पीछे दिखाया था जो वेल्डिंग मशीन काम करती है, उसके बाद में यहाँ पर देखो यहाँ पर वेल्ड किया हुआ है और इस जगह पर उसके बाद में फिर घिसाई की जाती है, पता ही नहीं चलता है कि यहाँ पर जॉइंट किया हुआ है। दोस्तों मैं आपको बता दूँ यहाँ पर 25 मीटर की पटरियाँ जो कि मेड इन जापान है। मैं आपको बता दूँ पूरा जापान से आया, वो भी पूरा पानी के जहाज़ों के जरिए यहाँ पर मटेरियल आया हुआ है, जो कि हमने यहाँ से भी जानकारी प्राप्त की, आपके साथ में शेयर कर रहा हूँ मैं। और ये 135 किलोमीटर का जो रूट है इधर मकरपुरा से लेके सचिन तक और सचिन से लेके भेस्तान तक ट्रायल भी चालू, वहाँ पर जो गाड़ियाँ दौड़ रही हैं और बहुत जल्दी ये जून 2024 में पूरा का पूरा बन के कंप्लीट हो जाएगा दोस्तों। आप देख सकते हैं जो मैंने आपको अपडेट दिया काफ़ी अच्छा खासा है। तो दोस्तों जैसे कि मैंने आपको आज इसका लेटेस्ट अपडेट बताया और बताया कि इसकी जानकारी भी दी, और ये मैं आपको बता दूं मकरपुरा से लेकर सचिन तक ये अक्टूबर महीने के ये पूरा बन के कंप्लीट हो जाएगा। और ऐसी जानकारी हमने प्राप्त की कि यहाँ पर जो है मालगाड़ियाँ दौड़ना भी ट्रायल भी स्टार्ट हो जाएगा दोस्तों। तो आज का ब्लॉग आपको कैसा लगा हमें कमेंट करना ज़रूर। और ये जो यहाँ पर काम किया जा रहा है ये टाटा कंस्ट्रक्शन अंडर में किया जा रहा है और इसकी मैंने वेल्डिंग मशीन भी दिखाई। और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे मेरे पीछे जो जल्दी एक ब्रिज तो लॉन्च कर दिया गया, यानी 82 मीटर लंबा ब्रिज है और दूसरे की भी तैयारी की जा रही है, उसको यहाँ पर फटाफट से लॉन्च कर दिया जाएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं जल्दी एक नए ब्लॉग में, आज के लिए इतने, जय हिंद जय भारत।